Hello guys, welcome to Easy Way Commerce Classes. मैं हूं tabita और गाइस आज की इस वीडियो में हम अपने dispersion चैप्टर में से quartile deviation टॉपिक स्टार्ट करेंगे और जो कि काफ़ी आसान और काफ़ी इजी है। अगर आपने मीडियन करा है, मीन मीडियन मोड तो आपने सीखा ही है, उसी से रिलेटेड है quartile deviation. तो सबसे पहले गाइस quartile deviation में तीन फॉर्मूले होते हैं। एक होता है इंटर क्वार्टाइल रेंज निकालना, और एक होता है quartile deviation, एक होता है कोफिशिएंट ऑफ quartile deviation. तो सबसे पहले इन सब में ये क्यू वर्ड यूज किया जा रहा है, Q three minus Q one, आखिर ये होता क्या है, सबसे पहले हम इसे समझते हैं। तो देखो, अगर आपने मीडियन पढ़ा था तो मीडियन का फॉर्मूला होता था n plus one divided by n plus one divided by two eighth item को हम मीडियन कहते थे, यानी कि ये एन थोड़ा सा गलत बन गया, n plus one divided by two eighth item, right. अब क्वार्टाइल होता है n plus one divided by fourth, क्योंकि क्वार्टाइल का मतलब होता है कि आप अपनी सीरीज को चार पार्ट्स में डिवाइड करने वाले हो। तो हम यहाँ पे डिवाइड किससे करते हैं, चार से। सबसे पहली चीज जो आप मीडियन करते वक्त ध्यान में रखते थे वही क्वार्टाइल करते वक्त ध्यान में रखना है कि आपको अपनी सीरीज को असेंडिंग ऑर्डर में अरेंज कर लेना है। तो मैंने यहाँ पर सीरीज को सबसे पहले असेंडिंग ऑर्डर में अरेंज कर लिया। ये कौन सी सीरीज है गाइस, ये है individual series. तो आज हम individual series सीख रहे हैं जिसमें सिर्फ हमें x गिवन होता है, फ्रीक्वेंसी गिवन नहीं होती। अब इस सीरीज में अगर हमें क्वार्टाइल वन निकालना हो तो हम निकाल सकते हैं, ठीक है। क्वार्टाइल थ्री का फॉर्मूला क्या होगा, क्वार्टाइल थ्री का formula three n plus one divided by fourth item, यानी कि एन प्लस वन को फोर से डिवाइड करना है और जो आएगा उसको थ्री से मल्टीप्लाई कर देना है, ठीक है। अब एन क्या होता है गाइस, एन बहुत आसान है, that is number of items, क्योंकि फ्रीक्वेंसी तो गिवन नहीं है। तो one two three four five six seven, यहाँ पे हमें क्या करना है, सेवन प्लस वन को डिवाइड करना है फोर्थ आइटम से, फोर से, ठीक है। तो जो आएगा वो आइटम, तो अगर एट, सेवन प्लस वन हो गया एट, एट को डिवाइड करना है फोर से, आंसर इज सेकेंड आइटम। तो सेकेंड आइटम आपकी कौन सी है, आपको एक्स में ढूंढनी है, तो वो आ गया आपका आंसर फिफ्टी। क्वार्टाइल वन कितना आ गया, फिफ्टी। अब अगर हमें क्वार्टाइल थ्री निकालना हो तो क्वार्टाइल थ्री कैसे निकलता है, सेम फॉर्मूला लगेगा, थ्री आगे आ जाएगा बस, ठीक है। तो थ्री एन कितना है, seven plus one, fourth item, fourth item नहीं, n plus one divided by fourth, ठीक है। तो थ्री और ये हमें सॉल्व किया था तो हमारा आया था टू, तो थ्री टू ज़ा सिक्स आइटम कौन सी है, तो one two three four five six, तो क्वार्टाइल थ्री हमारा आ गया एट्टी। अब हमारे पास क्वार्टाइल वन भी है, क्वार्टाइल थ्री भी है, जिसका फॉर्मूला आपके सामने बहुत आसान सा है। अब आपको अगर ये कुछ भी पूछते हैं आप बहुत आसानी से इसका आंसर कर सकते हो। अगर वो आपसे कहते हैं इंटर क्वार्टाइल रेंज निकालो, तो इंटर क्वार्टाइल रेंज का फॉर्मूला क्या होता है, Q three minus Q one, Q three minus Q one यानी कि एट्टी माइनस फिफ्टी, आंसर आ जाएगा थर्टी। अगर वो कहते हैं Quartile Deviation निकालो, तो Quartile Deviation का फॉर्मूला होता है Q three minus Q one divided by two. तो हमें पता है eighty minus fifty divided by two, तो ये आ जाएगा थर्टी डिवाइडेड बाय टू, कितना आ गया आंसर फिफ्टीन। अगर अब वो हमसे कहते हैं कोफिशिएंट ऑफ Quartile Deviation निकालो, तो फॉर्मूला अगर हमें पता है तो क्या है, Q three minus Q one divided by Q three plus Q one, right. तो एट्टी माइनस फिफ्टी और एट्टी प्लस फिफ्टी, तो ये आएगा गाइज आपका कितना, थर्टी डिवाइडेड बाय वन थर्टी, ठीक है। कट करेंगे तो ज़ीरो पॉइंट टू समथिंग इसका आंसर आ जाएगा। तो individual series से या डिस्क्रीट से या कॉन्टिन्यूस से मीडियन, अ, जैसे हम निकालते हैं वैसे ही Quartile Deviation निकाला जाता है, जो कि बहुत आसान है। फॉर्मूला आपको पता चल गया, बहुत आसान से फॉर्मूले हैं, और इनको निकालना यानी कि क्यू थ्री क्यू वन को निकालना भी बहुत आसान है। तो ये था। अब नेक्स्ट वीडियो में गाइज हम लोग डिस्क्रीट सीरीज को कवर करेंगे।